Hello friends and my student biochemistry BP two zero three T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फोर के अपने last topic inhibitors of protein synthesis और Translation के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि वो हमारे कौन-कौन से सब्सटेंस हैं जो कि हमारे Translation की प्रोसेस को या Protein Synthesis की प्रोसेस को सिंपली इनहिबिट करने का, रोकने का काम करते हैं और वो किस तरह से इस प्रोसेस को यहाँ पे रोकते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर महंताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे inhibitors of Protein Synthesis और Translation के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे Translation की प्रोसेस है वो क्या होती है, इसको हम लोग सिंपली Protein Synthesis के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो जो भी हमारी होती है जेनेटिक इन्फॉर्मेशन, जब हमारा डीएनए उसको, अ, RNA के फॉर्म में एक्सप्रेस करता है तो फिर हमारा RNA वहाँ पे Protein Synthesis को करने का काम करता है। तो यहाँ पे जो हमारे आरएनएज होते हैं उसके ऊपर क्या होते हैं, स्पेसिफिक जो हमारे Codons होते हैं वो यहाँ पे होते हैं। जो हमारा टीआरएनए है वो उसको वहाँ पे रीड करता है और उसके अनुसार, अ, अलग-अलग प्रोटीन्स को वहाँ जो हमारे अमीनो एसिड्स हैं उनको वहाँ पे प्रोटीन की चेन में ट्रांसफ़र करने का काम करता है, जिससे हमारे Protein Synthesis की प्रोसेस वहाँ पे होती है। तो अगर हम लोग बात करते हैं कि वो हमारे कौन-कौन से कंपाउंड हैं जो कि हमारे Protein Synthesis की प्रोसेस को सिंपली यहाँ पे इनहिबिट करने का काम करते हैं, तो अगर हम लोग जो हमारे Translation की प्रोसेस है उसके बारे में बात करते हैं तो ये एक हमारी कॉम्प्लेक्स यहाँ पे प्रोसेस होती है। और जो हमारे यहाँ पे एंटीबायोटिक्स होते हैं उनका भी ये एक प्रकार का कह सकते हैं कि होता है फेवरेट जो टारगेट है वो होता है, जिसके थ्रू ये Protein Synthesis को यहाँ पे इनहिबिट करने का काम करते हैं। तो हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि जब भी हमें कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन या वायरल इन्फेक्शन हो जाता है तो उस कंडीशन में क्या होता है, डॉक्टर्स हमको एंटीबायोटिक्स वहाँ पे देते हैं। तो ये एंटीबायोटिक्स हमारे यहाँ पे कुछ एंटीबायोटिक्स ऐसे होते हैं वो यहाँ पे क्या करते हैं कि जो भी हमारा वहाँ पे बैक्टीरिया वगैरह है उसके अंदर की जो Translation की प्रोसेस है जिससे वो प्रोटीन को सिंथेसाइज करता है उसको सिंपली वहाँ पे जाके इनहिबिट कर देते हैं, जिससे कि जो हमारे बैक्टीरिया है उनके अंदर जो प्रोटीन की Synthesis की प्रोसेस है वो नहीं होने पाती है, जिसके कारण कि वो फिर हमें डेथ, उनकी डेथ होते हुए वहाँ पे देखने को मिलती है। और वो जो हमारा बैक्टीरियल इन्फेक्शन हमें जो हो जाता है उससे फिर हमें आराम होते हुए देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हमारे, अ, जो कई सारे एंटीबायोटिक्स है उनका जो हमारा फेवरेट जो टारगेट है वो सिंपली Translation यहाँ पे होता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे एक तरह से अगर हम लोग बात करते हैं तो अधिकतर जो हमारे यहाँ पे एंटीबायोटिक्स होते हैं वो हमारा जो बैक्टीरिया है उसके अंदर जो प्रोटीन की Synthesis की प्रोसेस है उसको सिंपली इंटरफेयर करने का काम करते हैं, उसको बाधित करने का काम करते हैं। और ये जो हमारे होते हैं हायर ऑर्गेनिज्म होते हैं जैसे हम लोग हैं, तो उनको ये यहाँ पे हाई, उनके लिए हार्मलेस यहाँ पे सिंपली होते हैं। तो आसान तरीके से कहें तो जो हमारे अधिकतर जो हमारे एंटीबायोटिक्स हैं वो फिर इस प्लेस पे क्या करते हैं, बैक्टीरिया के अंदर प्रोटीन की Synthesis को वहाँ पे रोकने का काम, अ, वहाँ पे करते हैं, उसको वहाँ पे इंटरफेयर करने का काम करते हैं। और हायर ऑर्गेनिज्म के लिए ये जो एंटीबायोटिक्स है ये सिंपली हार्मलेस यहाँ पे होते हैं। तो अगर हम लोग इसके जो एग्जाम्पल्स हैं उसके बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे स्ट्रेप्टोमाइसिन के बारे में बात कर लेते हैं। ये हमारी एक अच्छा जो हमारा एंटीबायोटिक है वो यहाँ पे होता है। तो अगर हम लोग बात करते हैं कि ये हमारे बैक्टीरिया के अंदर जो प्रोटीन Synthesis की प्रोसेस है उसको किस तरह से इनिबिट करता है, तो ये इस प्लेस पे क्या करता है कि ये हमारा प्रोटीन Synthesis की जो प्रोसेस है जो उसका वहाँ पे होता है कह सकते हैं इनिशिएशन स्टेज है, उसको ही सिंपली यहाँ पे इनिबिट करने का काम यहाँ पे करता है। और ये यहाँ पे किस तरह से करता है कि जो हमारा वहाँ पे होता है मैसेंजर RNA, उसके अंदर जो वहाँ पे Codons है उसको वहाँ पे जो होता है कह सकते हैं मिस रीडिंग उसका सिंपली यहाँ पे कॉज कर देता है। और इस कंडीशन में इस प्लेस पे क्या होता है कि फिर जो हमारा यहाँ पे होगा कह सकते हैं वो कोडॉन होता है जो कि हमारे यहाँ पे एम आर जो RNA है उसके ऊपर होता है, और जो हमारे यहाँ पे टी RNA है उसका जो वहाँ पे एंटी कोडॉन है उसकी जो वहाँ पे पेयरिंग होती है उसको सिंपली इंटरफेयर करने का काम करता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो भी हमारे डीएनए के अंदर प्रोटीन को बनाने के लिए, स्पेसिफिक प्रोटीन को बनाने के लिए जेनेटिक इंफॉर्मेशन है वो उसको एमआरएनए के फॉर्म में ट्रांसफ़र करता है। एमआरएनए के ऊपर वहाँ पे अलग-अलग जो कोडॉन है वो होते हैं। तो वहाँ पे क्या होता है कि जो हमारा वहाँ पे होता है एमआरएनए, उसके ऊपर जो हमारे कोडॉन है उसको जो टीआरएनए है उसके ऊपर जो एंटी Codons है वो सिंपली उसको वहाँ पे रीड करने का काम करते हैं। और ये जो हमारा होता है एंटीबायोटिक, ये क्या करता है कि उसका जो रीडिंग की प्रोसेस है उसको वहाँ पे कर देता है, उसको डिस्टर्ब कर देता है, और फिर वहाँ पे वो जो एमआरएनए है उसको सिंपली मिसरीड करना स्टार्ट कर देता है, जिसके कारण कि जो स्पेसिफिक प्रोटीन है उसका फॉर्मेशन बैक्टीरिया के अंदर नहीं हो पाता है। अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं जो हमारा दूसरा एग्जाम्पल है वो सिंपली हमारा टेट्रासाइक्लिन यहाँ पे होता है। तो अगर हम लोग जो हमारा टेट्रासाइक्लिन है उसके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो हमारा होता है अमीनो एसाइल टीआरएनए, उसको फिर ये हमारा वो राइबोसोम के साथ में जो उसका कॉम्प्लेक्स है उसको सिंपली यहाँ पे इनिबिट करने का काम करता है। आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारा वो राइबोसोम्स है उससे जो हमारा होता है अमीनो जो हमारा एसाइल टीआरएनए है उसकी बाइंडिंग को सिंपली ये यहाँ पे इनिबिट करने का काम करता है। तो जब हमारा यहाँ पे जो होता है अमीनो एसाइल टीआरएनए जो कि हमारे अमीनो एसिड का एक्टिवेटेड फॉर्म है, वो जब राइबोसोम के साथ में कॉम्प्लेक्स को नहीं फॉर्म कर पाता है तो फिर हमें प्रोटीन की Synthesis होते हुए देखने को नहीं मिलती है। तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे होता है टेट्रासाइक्लिन, ये जो हमारा होता है, हम कह सकते हैं कि प्रोटीन की Synthesis है उसको यहाँ पे जो होते हैं यूकैरियोट्स होते हैं उनके अंदर भी ये ब्लॉक कर सकता है, मीन्स ये हमारे अंदर भी इसको ब्लॉक यहाँ पे कर सकता है। बट इस प्लेस पे क्या होता है कि ऐसा हमें होते हुए देखने को नहीं मिलता है। ये इस कारण से होता है कि जो हमारा यहाँ पे टेट्रासाइक्लिन है ये हमारी जो होती है यहाँ पे यूकैरियोटिक सेल मेम्ब्रेन्स हैं उनको सिंपली क्रॉस नहीं कर पाता है। इसी के कारण ये हमारे जो बैक्टीरिया है या सिंपली कह सकते हैं कि प्रोकैरियोट्स है उनके अंदर ही ये यहाँ पे प्रोटीन Synthesis की प्रोसेस को ब्लॉक करने का काम करता है। अब हम लोग अपने अगले जो हमारा यहाँ पे एंटीबायोटिक है उसके बारे में बात कर लेते हैं। ये हमारा यहाँ पे कहलाता है ये कहलाता है प्यूरोमाइसिन। तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारा जो होता है अमीनो एसाइल टीआरएनए, जो कि हमारे अमीनो एसिड का एक एक्टिवेटेड फॉर्म है, उसका यहाँ पे स्ट्रक्चरल जो होता है एनालॉग होता है वो सिंपली होता है। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि ये हमारा जो अमीनो एसाइल टीआरएनए है उसके स्ट्रक्चर के जैसा ही इसका भी स्ट्रक्चर होता है। तो इस कंडीशन में ये यहाँ पे क्या करता है कि जो हमारे वो राइबोसोम्स होते हैं उनका जो साइट ए है उसमें ये सिंपली यहाँ पे इंटर हो जाता है और जो हमारा वहाँ पे वो पेप्टाइड चेन जिसका कि फॉर्मेशन हो रहा था, जिसका हमें ग्रोइंग वहाँ पे देखने को मिल रही थी, उसके अंदर ये सिंपली जाके वहाँ पे इनकारपोरेटेड हो जाता है in the place of the amino acid. तो जब ये वहाँ पे इनकारपोरेटेड हो जाता है तो वो उस प्लेस पे क्या करता है कि फिर वो वहाँ से प्रोटीन की Synthesis की प्रोसेस को ब्रेक करने का काम करता है। और ये जो हमारा यहाँ पे होता है कह सकते हैं प्यूरोमाइसिन है, ये हमारा जो होता है प्रोकैरियोट और जो हमारे यहाँ पे होते हैं यूकैरियोट, उन दोनों में प्रोटीन की Synthesis की प्रोसेस को सिंपली प्रिवेंट करने का काम करता है, इसलिए ये हमारे लिए भी थोड़ा हार्मफुल हो सकता है। उसके बाद अगर हम लोग अगला जो एंटीबायोटिक है जो कि हमारा प्रोटीन Synthesis या Translation की प्रोसेस को इनिबिट करता है, वो हमारा यहाँ पे सिंपली क्लोरमफेनिकॉल यहाँ पे होता है। तो अगर हम लोग जो क्लोरमफेनिकॉल है उसके बारे में बात करते हैं तो ये इस प्लेस पे क्या करता है कि ये जो हमारा एंजाइम है जिसको हम लोग कहते हैं वो पेप्टाइड ट्रांसफरेज एंजाइम है, उसको यहाँ पे सिंपली इनिबिट करने का काम करता है। और जब इसको ये यहाँ पे इनिबिट करता है तो क्या होता है कि जो हमारा वहाँ पे होता है, हम कह सकते हैं कि टीआरएनए है, उसके हाँ, उससे जो हमारा वहाँ पे होती है पॉलीपेप्टाइड की चेन, उसको वहाँ पे जो हमारा एसाइल टीआरएनए है उसके ऊपर ट्रांसफ़र करने की प्रोसेस हमारा इस एंजाइम के थ्रू होती है, तो ये वहाँ पे इनिबिट हो जाती है। तब यहाँ पे क्या होता है कि हमें जो प्रोटीन की Synthesis की प्रोसेस है वो सिंपली यहाँ पे ब्रेक होते हुए देखने को मिलती है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग बात करते हैं तो ये जो हमारा एंजाइम है ये यहाँ पे इस प्लेस पे क्या करता है कि हम आसान तरीके से कहें तो ये हमारा जो अमीनो एसिड या हमारा जो वहाँ पे होता है कह सकते हैं पॉलीपेप्टाइड चेन है, उसमें अमीनो एसिड को ट्रांसफ़र करने के लिए ये एंजाइम रिक्वायर्ड होता है। तो जब ये इनिबिट हो जाता है तो वहाँ पे जो हमारी पॉलीपेप्टाइड चेन है उसके ऊपर अमीनो एसिड का ट्रांसफ़र सिंपली नहीं हो पाता है। और जब अमीनो एसिड का ट्रांसफ़र उस पर नहीं हो, हो पाता है, या हम कह सकते हैं कि जो हमारा वहाँ पे होगा कह सकते हैं कि पॉलीपेप्टाइड है उसमें जब अमीनो एसिड नहीं जुड़ पाएंगे तो फिर क्या होगा कि हमारा प्रोटीन Synthesis की प्रोसेस हमें वहाँ से ब्रेक होते हुए देखने को मिलेगी। तो आसान तरीके से कहें तो ये जो हमारा वहाँ पे होती है पेप्टाइड चेन, उसका जो इलोंगेशन है उसकी प्रोसेस को सिंपली इनिबिट या इंटरफियर करने का काम करता है। उसके बाद में अगर हम लोग अगले पे आते हैं तो ये हमारा कहलाता है इरेथ्रोमाइसिन, हमारा जो एंटीबायोटिक है। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारा इरेथ्रोमाइसिन है उसके बारे में बात करते हैं तो ये जो हमारे बैक्टीरिया के अंदर राइबोसोम्स होते हैं उसकी जो वहाँ पे फिफ्टी एस सब यूनिट होती है उसके साथ में वहाँ पे बाइंड हो जाता है और उसकी ट्रांसलोकेशन को सिंपली वहाँ पे इनिबिट करने का काम करता है। अमीनो एसाइल टीआरएनए है उसका हमें वहाँ पे जो उसका चेंज है वो सिंपली हमें देखने को वहाँ पे प्राप्त नहीं होता है। और अगेन हमारा यहाँ पे जो Translation की प्रोसेस है या Protein Synthesis की प्रोसेस है वो हमें सिंपली इनहिबिट होते हुए अपने बैक्टीरिया में देखने को मिलती है। उसके बाद में हमारा अगला है जो कि कहलाता है हमारा वो डिप्थीरिया टॉक्सिन। तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो ये यहाँ पे क्या करता है कि ये हमारे जो होते हैं यूकैरियोट्स होते हैं उनके अंदर का जो प्रोटीन की वो Synthesis है उसको यहाँ पे वो सिंपली जो ट्रांसलोकेशन है उसको सिंपली करने का काम करता है। मीन्स यहाँ पे क्या करेगा कि ये अगेन जो हमारा वहाँ पे अमीनो एसिड है उनके मूवमेंट को, उनका जो वहाँ पे ट्रांसलोकेशन की प्रोसेस है उसको यहाँ पे डिस्टर्ब करने का काम एक तरह से करता है। और ये यहाँ पे जो हमारा होता है इलोंगेशन फैक्टर, जिसको हम लोग ई, ई ई एफ टू के नाम से इंडिकेट करते हैं, उसको सिंपली ये यहाँ पे इनएक्टिवेट करने का काम करता है, जिससे कि क्या होता है कि जो हमारे होते हैं यूकैरियोट उनके अंदर प्रोटीन का इलोंगेशन सिंपली नहीं हो पाता है, जिसके कारण भी हमें Protein Synthesis वहाँ पे स्टॉप होते हुए देखने को मिलती है। तो ये हमारे यहाँ पे कुछ कंपाउंड हैं जो कि हमारे Protein Synthesis या Translation की प्रोसेस को सिंपली इनहिबिट करने का काम करते हैं। तो I think so ये जो हमारे यहाँ पे कंपाउंड है जो कि Protein Synthesis का यहाँ पे इनहिबिशन करते हैं वो आप लोगों को प्रॉपरली समझ में आ गए होंगे। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.